उत्तर प्रदेश में चाचा शिवपाल यादव और समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष Akhilesh Yadav के बीच तल्खियां कम नहीं हो रही हैं। तभी तो संयुक्त प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष शिवपाल यादव ने घर वापसी पर अखिलेश की उम्मीदों को तगड़ा झटका दिया है। Shivpal ने साफ कर दिया है कि सपा से कोई समझौता नहीं होगा। पिछले दिनों सपा अध्यक्ष Akhilesh Yadav ने संयुक्त प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष शिवपाल यादव की घर वापसी पर नरम रुख अख्तियार कर कहा था कि अगर वो आना चाहते हैं तो उनके लिए सपा के दरवाजे खुले हैं, हमारी पार्टी उन्हें दिल से स्वीकार करेगी। उस वक्त शिवपाल यादव ने ऐसे संकेत दिए थे कि 2022 से पहले वो समाजवादी पार्टी में वापसी कर सकते हैं, मगर अब शिवपाल यादव ने अलग मंशा जाहिर कर अखिलेश की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। शिवपाल यादव ने साफ कर दिया है कि सपा से कोई समझौता नहीं होगा। यूपी के बदायूं पहुंचे शिवपाल यादव ने कहा कि 2022 के विधानसभा चुनाव में समान विचारधारा वाले दलों से गठबंधन के रास्ते खुले रहेंगे, लेकिन सपा से कोई समझौता नहीं होगा। इस दौरान उन्होंने समाजवादी पार्टी के महासचिव रामगोपाल यादव पर निशाना भी साधा और कहा कि सपा को कमजोर करने और तोड़ने के पीछे रामगोपाल यादव का षड्यंत्र था। उन्होंने कहा कि वो पहले भी नेताजी के साथ थे और आज भी साथ हैं। उन्होंने पार्टी के लिए लंबे समय तक काम किया है, लेकिन उन्होंने ये कभी नहीं सोचा था कि उनका पार्टी में ये हाल हो जाएगा। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में 2017 में हुए विधानसभा चुनाव के दौरान समाजवादी पार्टी खेमे में काफी उथल-पुथल देखने को मिली थी, जिसने चाचा शिवपाल और भतीजे अखिलेश के बीच दरार डाल दी। लेकिन 2019 के लोकसभा चुनाव में ये दरार इतनी बढ़ गई कि चाचा शिवपाल अलग पार्टी बनाकर चुनावी मैदान में उतर गए, जिसका खामियाजा दोनों को भुगतना पड़ा था। इसीलिए अखिलेश की तरफ से मुलायम कुनबे को एक करने की कोशिश की गई थी, लेकिन चाचा शिवपाल ने ये बयान देकर Akhilesh Yadav को तगड़ा झटका दिया है। db live ki report.